बेगु सराय के उत्तर दाइनी सिमरिया धाम में कुम्ब का मिला आयूजन किया गया है जिसके शुरुआत 29 अक्टूबर को साधू संतों के द्वारा ध्वजा रोहन के साथ किया जाएगा कुम्ब आयूजन को लेकर समीती के द्वारा प्रेस कोंफरेंस कर कारेक्रमों के बारे में जानकरी दी गई जिसमें ये बताया गया कि सिमरिया धाम में 2011 अर्द कुम्ब और 2017 में कुम्ब का आयूजन हो चुका है अब 2023 में कुम्ब का आयूजन किया जा रहा है। कुम्ब सेवा समीती के दुवारा 29 अक्टूबर से सिमिरिय धाम में रोजाना गंगा महारती का आयूजन किया जाएगा। इस कुम्ब में तीन शाहिसनान होंगे जिसमें देश के कई अखाडों के साधु संत शामिल होंगे। पंचांग के मताबिक पहला शाहिसनान 25 अक्टूबर, दूसरा शाहिसनान 11 नवंबर और तीसरा शाहिसनान 27 नवंबर को आयूजित होगा। कार्थिक पूनिमा के गंगा इसनान के साथ कुम्ब का समापन किया जाएगा। कुम्ब मेला समीती के महा सचिव रजनीश कुमार ने बताया कि शरधालूं को हर संभव सुविधा देने के लिए कुम्ब की तयारी पूरी कर ली गई है। साधू संतों को निमंतर जा चुका है। और कुम्ब के लिए आएंगे तो वा पुरा उनके व्यवस्था, उनकी सेवा, उनके सुरक्षित असनान, उनके वहां अगर रात में ठारते हैं तो उनकी व्यवस्था, गंगा महारती की व्यवस्था और साथ-साथ वहां के सुरक्षता, सुरक्षा, इन तमाम चीजों को लेकर कि जिस तरह से हम लोग 2011 से काम कर रहे हैं, इस बार भी वहां काम करेंगे, ये भी से आज तुवारे अजनेटी ने आप सब को बताया है, और इसका उद्गाटन 29 अक्टूबर को कुम्ब धोजारोहन सिमरिया में होगा, सभी साधू संत महात्मा करेंगे। बतादें की कार्तिक पूरिमा के गंगा इसनान के साथ कुम्ब का समापन किया जाएगा, कुम्ब सेवा समीती द्वारा, गंगा घाट पर इसनान की विवस्था के साथ साथ, दूसरे राज्यों से आने वाले साधू संतों के रहने और खाने की विवस्था की जाएगी, फिलह कुम्ब के आयुजन को लेकर तयारियां अंतिम चरण में हैं। पंजाब केसरी टीवी के लिए बेगुसराय से संतोष प्रसाद की रिपोर्ट। करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।